हेलो, कैसे हो? मैंने एक डांट मारी थी 2020 वाले स्टूडेंट के लिए और उनमें से कुछ स्टूडेंट ने कहा उनसे उनको फायदा हुआ है। अब मैंने तो सोचा था एक डांट से काम चल जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगने लगा है कि लगता है 2021 वाले बच्चों को भी एक डांट की जरूरत पड़ गई है। काम नहीं कर रहे हैं, उनको बड़े सारे बहाने मिल गए हैं, बहुत सारे बहाने बना रहे हैं। तो सोचा चलो एक काम करते हैं, इस 2021 वालों को अलग-अलग करके डांटने की जगह, हर बैच में हर क्लास में डांटने की जगह एक बार तसल्ली से डांट मार दी जाए। तो इसी के साथ आपको मिल रही है Anoop Sir Ki Daant, यानी कि मेरी डांट पार्ट 2 स्पेसिफिकली फॉर 2021 स्टूडेंट। वो लोग जो 2021 में एग्जाम देने वाले हैं, उनमें से कुछ ड्रॉपर्स हैं, कुछ ट्वेल्थ स्टडिंग हैं, सारे के सारे बहाने बनाने में लगे हुए हैं, ये सोचने में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से हमें एक ऐसा बहाना मिल जाए कि हमें इस बार परफॉर्म करना ना पड़े। डरे हुए हो, मानता हूं यार तुम डरे हुए हो भैया, एग्जाम पास आता है, पूरा करियर स्टेक में डरना लाजमी है यार, डरता है हर व्यक्ति। तो क्या हुआ, डर गए हो तो डर से परफॉर्म करो, डर तो तुम्हें परफॉर्म करवाता है। अगर तुम डरोगे ही नहीं तो तुम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओगे, ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओगे तो तुम पढ़ाई कैसे करोगे, फिर तो तुम कहोगे हम और तो हो जाएगा। भैया थोड़ा सा डर अच्छा होता है, कोई खराबी नहीं है डर में, लेकिन इसका मतलब ये क्या है, सर मेरे से ना पढ़ा नहीं जाता, मैं खाली टाइम में ना टाइम वेस्ट कर देता हूं। एक बात मुझे समझ में नहीं आती, तुम्हें खाली टाइम मिल कहां से जाता है? सर मैं खाली टाइम वेस्ट कर देता हूं, वो खाली टाइम आया कहां से तुम्हारे पास? कहां के बीच में से खाली टाइम निकाला तुमने? भाई खाली टाइम अगर तुम्हारे पास है तो इसका मतलब वो रेस्ट का टाइम है, तो रेस्ट का टाइम तो वेस्ट होगा ही होगा ना, उसमें क्या करना है तुम्हें? भाई ठीक है तुम्हारा शेड्यूल बना हुआ, तुमने अपना काम करना है, क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन करे, उसके अंदर बीच में 10 मिनट का ब्रेक लिया, वो खाली टाइम है, तुमने वेस्ट कर दिया, करना ही था वो तो वेस्ट, उसमें क्या प्रॉब्लम है? देखो मुझे ये बहाने बिल्कुल नहीं चाहिए, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा सर, मैंने अपना ना सारा का सारा कोर्स टाइम वेस्ट कर दिया, अभी तुमने टाइम वेस्ट कर दिया तो ठीक है यार, जान लगाओ ना, ताकत लगाओ, पूरी मेहनत करो। मुझे फोन, मुझे, मुझे मैसेज करके कहते हैं सर मैंने ना, मेरा ना मन नहीं कर रहा पढ़ने का, सर मुझे ना समझ में नहीं आ रहा, सर मेरे को समझ, अरे यार पूरा का पूरा कोर्स चल रहा है तुम्हारे लिए, इलेवंथ क्लास का एक कोर्स लॉन्च कर दिया है प्लस के ऊपर, पूरा का पूरा इलेवंथ का क्लास का पूरे के पूरे स्टार्टिंग से क्वेश्चन से पूरे के पूरे क्वेश्चंस करवाता चला जा रहा हूं, तेजी से कोर्स हो रहा है, बड़े ध्यान से स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, वहां पे कोई फालतू की बातें नहीं होती। साथ ही साथ एलीट बैच तुम्हारे लिए लॉन्च कर रखा है जिसके अंदर सारी की सारी चीजें डिटेल में एक्सप्लेन की जाती है, जितने भी क्वेश्चन पूछते हो सबके आंसर दिए जा रहे हैं। उसके बाद आज मैंने आस्क मी एनीथिंग का भी सेशन ले लिया कि भाई तुम्हें जो पूछना है पूछ लो, सारे के सारे डाउट्स क्लियर कर लो। उसके बाद तुम्हारे पास सारे के सारे यूट्यूब के सेशन है जिसके अंदर पता नहीं कितने सारे सेशन है। मुझे सवाल करते हैं, मुझे ये पूछते हैं सर ये वाला सेशन नहीं मिल रहा। अरे यार मेरे प्रोफाइल पे जाओ, प्रोफाइल पे जाके चेक कर लो यार कहां पे सारे के सारे, तुम्हें पता है 300 से ज्यादा स्पेशल क्लासेस है, 400 स्पेशल क्लासेस है इनफैक्ट। यूट्यूब के सेशंस की अगर बात करो, पिछले महीने 65 सेशंस मैंने लिए हैं, 65 सेशंस इन 1 मंथ।
चार महीने से और छह महीने हो गए सेशंस लेते हुए, इतने सारे सेशंस हैं। सर हम ना हम हम एंकरेज नहीं हो पा रहे। अरे यार पूरे के पूरे मोटिवेशनल सेशंस बने हुए हैं, सारी की सारी चीजें तुम्हारे लिए बनी हुई है, फिर तुम मुझे कहते हो कि ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा। बहाने क्यों बना रहे हो? बहाने किस बात के बहाने? सर रात को हम ना रात को लेट तक जागते, क्यों जागते हो? सुबह जल्दी नहीं उठा जाता। किसी से बोलो, अपने छोटे भाई छोटे बहन को बोलो मुझे सुबह उठा दे, देखो उनको क्या मजा आता है, रोज सुबह सुबह ठंडे ठंडे पानी से तुम्हें नहला के उठा देंगे। पापा से बोलो, पापा को तो हाथ साफ करने का मौका मिल जाए, पाट खड़ा हो, बोल के तो देखो। फिर बहाने किस बात के? कोई बहाने नहीं है, कोई टाइम कम नहीं है, तुम्हारे पास सात महीने हैं। मुझे पता है यार, ठीक है, जैसे जैसे टाइम पास आता चला जा रहा है तुम्हें लग रहा है कि मई के अंदर एग्जाम हो जाएगा, सात महीने आपके पास है, सात महीने, सेवन मंथ्स। चैप्टर कितने हैं टोटल मिला के, अगर Biology Physics Chemistry तीनों मिला लो, नियर अबाउट 95 चैप्टर्स है। 95 चैप्टर्स का मतलब क्या होता है? सात महीने में, सात महीने में अगर तीस दिन के हिसाब से चलाए तो 210 दिन, 210 दिन के अंदर, चलो थोड़े से दिन हटा दो, 200 दिन, 95 चैप्टर्स। 95 चैप्टर के हिसाब से अगर तुम सारे के सारे कंजर्वेटिव एस्टिमेशन लगा के चलो तो दो दिन में एक चैप्टर, दो दिन में एक चैप्टर नहीं होता तुमसे, क्या बात कर रहे हो यार। और वो तब है जब तुम अभी से स्टार्ट करोगे ट्वेल्थ पास, ध्यान रखना ट्वेल्थ पास वालों की बात कर रहा हूं, ट्वेल्थ स्टडिंग वालों को तो ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जामिनेशन देना, और ऑब्वियसली वो पहले से स्टार्ट कर चुके हैं। ट्वेल्थ पास वालों को तो दिक्कत थी क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी ने डिले होकर उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, तो उनके लिए सात महीने है। जो ट्वेल्थ स्टडिंग वाले हैं, तुम तो पहले से कुछ तो पढ़ के आए हो, ये थोड़ी ना कि तुम खाली बैठे हुए थे। तो क्यों नहीं पढ़ सकते, क्यों नहीं कर सकते काम, क्या दिक्कत है? लगो आज से रोज के बारह घंटे पढ़ाई करो, क्या दिक्कत है? करो रोज के बारह घंटे पढ़ाई करो, बारह घंटे के अंदर तुमसे एक चैप्टर खत्म नहीं होता, और उसके अंदर तुम्हें एक दिन में चैप्टर नहीं खत्म करना। अगर मैं बोल रहा हूं कि दो दिन में एक चैप्टर, इसका मतलब है छह दिन में एक चैप्टर करना है। Physics भी करना है, Chemistry भी करना है, Biology भी करना है, तो Physics Chemistry Biology Physics का एक चैप्टर तुम छह दिन के अंदर नहीं कंप्लीट कर सकते। Biology का उसके साथ एक Physics का, एक Chemistry का, एक Biology का, क्या प्रॉब्लम है तुम्हें? Biology के तो दो चैप्टर खत्म हो जाएंगे छह दिन में। कहां प्रॉब्लम रह गई है, कहां पे कंफ्यूजन रह गई है कि तुम काम नहीं कर सकते? अब मुझे ये डर वाली बात मत बताना कि तुम कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? बेवकूफ हो क्या? इंटेलिजेंट लोग हो तुम। ए, जब NEET की तैयारी करनी तुमने शुरू की है तो NEET की तैयारी करने के अंदर तुमने खुद तो सोचा होगा कि हाँ तुम में कैलिबर है। तुम में से कोई कहता है सर हमारे neet 2020 में 400 नंबर आ रहे हैं, तो यार 400 के बाद 200 नंबर इंक्रीज करना है, टू थर्ड कोर्स तुम कर, आधा कोर्स तो तुम कर चुके हो, आधा कोर्स ही तो तुम्हें इंप्रूव करना है, कर डालो उसको, क्या दिक्कत है? इसीलिए अब मुझे कोई ये मत बोलना कि तुमसे नहीं होगा, तुमसे ही होगा, ये ना हो पाएगा, ये क्या क्या मतलब होता है? करो मेहनत, और तुम्हें अब से मेहनत प्रॉपरली करनी पड़ेगी। कोई शेड्यूल की चक्कर नहीं है, तुम्हें पता है कि तुम्हें छह दिन के अंदर एक चैप्टर खत्म करना है, ईजीएस्ट चैप्टर से स्टार्ट करो, चलते चले जाओ। Chemistry का जहां तक बात है, अगर तुम ट्वेल्थ पास वाले हो तो ग्यारह बजे प्लस को ज्वाइन करो, ग्यारह बजे से पूरी के पूरा सेशन चल रहा है, रोज की एक एक घंटे की क्लास हो रही है, महीने में चौबीस क्लासेस हो रही हैं। साथ साथ रोज यूट्यूब के ऊपर सेशंस हो रहे हैं, एनटी अभ्यास के टेस्ट में करवा रहा हूं, एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस करवा रहा हूं, सब कुछ तो करवा रहा हूं यार। तुम मेरे को ही फॉलो करते रहोगे तो Chemistry वहीं खत्म हो जाएगा।
क्या टेंशन है तुम्हें? जब सारी टेंशन तुम्हारी मैंने ले रखी है तो Chemistry तो खत्म हो गया। फिर और इतने सारे अच्छे अच्छे टीचर्स हैं Unacademy पर, किसी भी टीचर को फॉलो कर लो, ठीक है, फॉलो करो किसी भी टीचर को एंड यू गो अहेड, करते चले जाओ, ठीक है, कोई डरने की बात नहीं है, थॉरोली काम करते चले जाओ, कुछ नहीं बोलना, समझ आ गई? अब ये दिमाग को खड़काना बंद करो, काम करो, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना। आज से, अभी से काम शुरू करो, तेजी से काम करो, बढ़िया तरीके से काम करो। कैसे नहीं क्लियर होगा यार, कैसे नहीं क्लियर होगा, बिल्कुल क्लियर होगा। समझ आ गई बात? अब है तुम्हारी बारी, अब है तुम्हें जो काम करना है, you have to do this work. और बेमतलब का कंफ्यूजन क्यों, किस बात का कंफ्यूजन? हमसे ये नहीं होगा, हमसे वो नहीं होगा, हमें कंफ्यूजन हो रहा है, किस बात का कंफ्यूजन? कंफ्यूजन खत्म हो चुका। पढ़ाई शुरू करो, काम करते चले जाओ, रुको मत, ठीक है। और यार जब मैं हूं तुम्हारे साथ, सारे के सारे Unacademy तुम्हारे साथ हैं, तो किस बात की टेंशन? कोई टेंशन नहीं है, समझे? और क्वेश्चन क्वेश्चन क्वेश्चन, सर ये वाला क्वेश्चन वो वाला क्वेश्चन, एक बात देख लें, देखो भैया तुम्हें एनसीईआरटी करनी है, एग्जाम्पलर करनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं और एनटीए अभ्यास के करने हैं। भैया बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, अगर एनसीईआरटी का ही कल मैंने हिसाब लगाया था दस हजार क्वेश्चन से ऊपर बैठते हैं, इतना बहुत है तुम्हारे लिए। हर जगह से कूड़ा इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, उसके भी असाइनमेंट ले लो, उस किताब को भी इकट्ठा कर लो, वहां से भी ले लो, वहां से भी ले लो, कोई एक किताब फॉलो कर लो यार, बहुत है। थॉरोली करो और ये मत सोचना अरे वो किताब नहीं की तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। सारी किताबों में सेम क्वेश्चन है, सेम तरीके से है, कोई दिक्कत नहीं है। एक किताब एक क्वेश्चन पेपर थॉरोली सॉल्व करते चले जाओ, फॉलो करते चले जाओ, ठीक है, क्लियर? सॉल्यूशंस देखो, प्रॉब्लम मत क्रिएट करो, सॉल्यूशन क्रिएट करो, समझे? तैयार हो ना तुम? Be ready, be with me and do whatever you have to do. जो करना है करो, कोई इफ्स नहीं। जैसे मैं हमेशा बोलता हूं, no ifs no buts, follow the instruction, be successful, ठीक है। प्लान करो, प्लान बनाओ, थॉरोली करो। और प्लान तुम्हारा सिंपल सा है, पढ़ाई करते चले जाओ। पेरेंट्स को अपने साथ रखो, पेरेंट्स को बताओ कि तुम्हें ये करना है। अगर तुम्हें कुछ चीज चाहिए, कोई चीज बॉदर कर रही है, कोई चीज परेशान कर रही है, तो शेयर करो, बताओ क्या प्रॉब्लम है, क्या परेशानी है। कमेंट बॉक्स है आज, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम्स बताओ। और ऑलवेज हैव पॉजिटिव थिंकिंग, बस पॉजिटिव, सब कुछ अच्छा होगा, कुछ खराब नहीं होगा, बात खत्म। अगर तुम सोचोगे कुछ गड़बड़ होगी तो हो जाएगी, या फिर तुम सोचोगे पॉजिटिव है तो सब कुछ पॉजिटिव होगा। अगर किसी के पैर में चोट लग गई है तो वो भी पॉजिटिव है, उसको बेड रेस्ट में रहना पड़ेगा, कहीं इधर उधर नहीं भाग पाएगा और ज्यादा अच्छी पढ़ाई होगी। मेरे को तो हर चीज में पॉजिटिव नजर आता है, ठीक है। गोल बनाओ, फोकस करो, अचीव करो, कुछ मिस नहीं करना, समझे?
जरूरत पड़ती है बदलो, चेंज करो, अपने आप को बदल डालो। बदलोगे आगे बढ़ोगे, बस आगे बढ़ना है, टारगेट अचीव करना, और कुछ भी नहीं है, समझे? और हां, कीप कूल, कोई टेंशन नहीं, कूल, कोई टेंशन कहीं पर मत लाओ, अपने आप को शांत रखो, सारी चीजें सही होती चली जाएंगी। सारी चीजें सही हैं, हो क्या जाएंगी, सही हैं। जिस भी सिचुएशन में तुम हो उसी सिचुएशन को अपने एडवांटेज के लिए यूज करो, अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करो, कोई कंफ्यूजन मत रखो, ठीक है? ज्ञान आपके दिमाग की खुराक है, फूड है, बर्डन नहीं है। ये आपके लिए खाना है आपके दिमाग के लिए, तो इसको खाने को अपने दिमाग को अच्छे अच्छे ज्ञान देते रहिए, रोज नई नई बातें देखिए। रोज मैं आपको भेज रहा हूं ना सारे के सारे अच्छी अच्छी थॉट्स, तो थॉट्स देखो, रोज सुबह की शुरुआत करो, एक अच्छी सी थॉट पढ़ो और पढ़ाई पे लगो, काम पे करो। अच्छे से अच्छा ज्ञान दो अपने दिमाग को जो तुम्हारे लिए काम का है। So work hard and achieve your success. I hope इतनी डांट काफी है आपके लिए, और डांट की तो जरूरत नहीं है। करो बस, अचीव, कोई कोई कमी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि कबूतर की जगह आंखें बंद कर लोगे बिल्ली आएगी, कोई तकलीफ नहीं है, कुछ नहीं हो रहा। प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करो यार, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व कर दो, उसके ऊपर क्रिब मत करो, रोने मत बैठो, सॉल्व करो। अगर ईश्वर आपको कोई कठिनाई देता है तो इसलिए देता है कि आपके पास उस कठिनाई का सामना करने का सामर्थ्य है। You have the capacity to bear that problem, that is why you have the problem. तुम्हारे लिए प्रॉब्लम है, तुम सॉल्व कर सकते हो, करोगे और करो, समझे? दैट्स विद द डांट। हमारी स्पेशल क्लासेस हो रही हैं, महेंद्र सर की, अनुगुप्ता सर की, प्रदीप सर की और मेरी। अटेंड करो यार, उन स्पेशल क्लासेस को अटेंड करो। उन स्पेशल क्लासेस के अंदर छोटी छोटी चीजें मिल जाती है, जैसे कि मैं अपनी स्पेशल क्लासेस के अंदर एनसीईआरटी के क्वेश्चंस कर रहा हूं। आज मैंने स्पेशल क्लास के अंदर आस्क मी एनीथिंग रखा था, कल मैं कुछ और रख दूंगा। रोज नए नए क्वेश्चंस हो रहे हैं, नए नए सेशंस हो रहे हैं। जितने क्लासेस हम उसमें नहीं कर पाते, प्लस के अंदर जो कवर नहीं हो पाता वो स्पेशल क्लास में कवर कर देते हैं। And special classes are free. YouTube को भी कॉम्प्लीमेंट करती हैं और प्लस कोर्सेज को भी कॉम्प्लीमेंट करती हैं प्लस क्लासेस। अटेंड देम, अपना शेड्यूल देखते जाओ, प्रोफाइल फॉलो करते जाओ टीचर्स का। दीपक वशिष्ठ सर है, पूरी की पूरी क्लासेस ले रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, मैं ले रहा हूं। हमारा मंडे टू वेडनेसडे पूरा का पूरा शेड्यूल चल रहा है। 4 PM Mahendra sir class ले रहे हैं, 5 PM सीप मैम Biology ले रही है, 6 PM मैं क्लास ले रहा हूं और मंडे टू वेडनेसडे इलेवंथ का पूरा का पूरा कोर्स चल रहा है, जिसके अंदर अभी हम पीरियोडिक टेबल कर रहे हैं। तो इनऑर्गेनिक Chemistry शुरू हो चुकी है। जो 2021 वाले हैं, जो ट्वेल्थ स्टडिंग है, वो शायद इसको फॉलो कर रहे हैं, तो इसको जब फॉलो कर रहे हैं तो they can continue following it. अगर ट्वेल्थ पास वाले उनको कोई दिक्कत आ रही है तो ये कोर्सेज उनके लिए भी है, उनके थ्रू। देखो ये बहुत डिटेल में है, वो अलग बात है। 2021 जो ड्रॉपर्स हैं उनको शायद बोरिंग लगे, लेकिन ठीक है यार, डिटेल में है कोर्सेज, क्या दिक्कत है इसको। यहां पर मैं रात को एनटीए अभ्यास के क्वेश्चन पेपर्स डिस्कस कर रहा हूं, लोग कम आ रहे हैं, लेकिन वाई, क्यों कम आ रहे हैं यार, जब पूरे के पूरे क्वेश्चंस यहां पे डिस्कस हो रहे हैं, पूरे डिटेल में डिस्कस हो रहे हैं, और वो भी उन चैप्टर्स के जो ऑलरेडी तुम कर चुके हो।
तो we are doing the chapters which you have already done, तो करो ना उसके पेपर्स को डिस्कस करो, ज्वाइन करो। थर्सडे टू सैटरडे हमारा ट्वेल्थ का शेड्यूल होता है, सेम शेड्यूल है, ट्वेल्थ का है बस। यहां पर हमारा चल रहा है ऑर्गेनिक Chemistry. लोग चिल्लाते हैं organic chemistry, organic chemistry, join तो करो, पता तो चले ऑर्गेनिक Chemistry कितनी ईजी है भाई। प्लस ज्वाइन करना है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करना तो यहां पे ज्वाइन करो ना, follow me. Plus of course easy है, बेनिफिशियल है, उससे तुम्हारा कैरियर उसका आसान हो जाता है, लेकिन यहां पर बुरा नहीं है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, live daily dot M E slash chat. यहां पे अगर, अ, उससे पीसी से कर रहे हो तो डब्ल्यू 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 लगा देना, तो live daily dot M E slash chat पे जाइए, वहां पे सारा का सारा आपको कोर्स मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। And then you can go on with live daily dot M E slash NEET. Live daily dot M E slash NEET की जब हम बात करते हैं तो यहां पर आपको सारे के सारे जितने भी क्लासेस हो चुके हैं उन सबकी प्लेलिस्ट मिल जाती है, पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं। गो अहेड, टेक इट। लोग मुझसे पूछते हैं नोट्स कहां से मिलेंगे, नोट्स यहां से मिलेंगे यार, सीधा सीधा डाउनलोड कर लो, क्या दिक्कत है। And Unacademy subscription, of course आप Unacademy सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि यहां पे है लाइव क्लासेस जिसमें आप एजुकेटर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो। यूट्यूब वन वे कम्युनिकेशन हो जाता है, कोशिश तो करता हूं कि सारी की सारी चीजें मिलती चल जाए, बट वन वे कम्युनिकेशन हो जाता है। यहां पे two way communication, you can interact directly, real time में इंटरेक्ट कर सकते हो। लाइव पोल्स और लीडर बोर्ड्स हैं, जिसके साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो मुझे लगती है live doubt clearing sessions. Ask me anything हम स्पेशल क्लासेस पे करते हैं, लेकिन इस प्लस पे तो every day is ask me anything. लोग मुझसे पूछते हैं, हाँ मैं उनको जरूर कहता हूँ कि कोर्स से रिलेटेड पूछो, उस टॉपिक से रिलेटेड पूछो, लेकिन पूछते तो हैं, उसमें से भी तो आंसर आ जाते हैं। सारे के सारी टीम्स हैं यार प्लस के ऊपर, पूरी की पूरी टीम्स हैं। यहां पे एक टीम है, ये दूसरी टीम है, या तीसरी टीम है, ऐसे सौ टीम्स हैं। There are more than 300 educators on plus. आपकी पसंद का एजुकेटर आपको मिलना ही मिलना है, आप चाहे कैसा भी पढ़ना चाहे, मुझे ऐसे पढ़ना तो ओके फाइन, वैसा एजुकेटर मिल जाएगा आपको। कुछ इजीली पढ़ाते हैं, कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस पढ़ाते हैं, कुछ फास्ट चलाते हैं, कुछ स्लो चलाते हैं, तो जैसा आपको अच्छा लगता है वैसा आप पढ़िए। अब ये मत बोलिए सर वो तो बहुत फास्ट पढ़ाते हैं, तो किसी को अच्छा लगता है फास्ट पढ़ना। सर ये तो बहुत स्लो पढ़ाते हैं, तो किसी को स्लो पढ़ना अच्छा लगता है। सर ये तो बहुत सारे क्वेश्चंस कराते हैं, तो किसी को क्वेश्चंस करने अच्छे लगते हैं। सर ये तो क्वेश्चंस नहीं कराते, तो किसी को थ्योरी अच्छी लगती है। भाई हर तरह का एजुकेटर है, हर तरह का स्टूडेंट है, आप अपनी पसंद के एजुकेटर से पढ़िए ना, बढ़िया तो है सब कुछ। तो कोई आपको ये थोड़ी ना कहता है कि इसी से पढ़ना है, आप इससे पढ़िए, उनसे पढ़िए, उनसे पढ़िए, जिससे जो अच्छा लगता है आप उनसे पढ़िए। इतने सारे एजुकेटर्स हैं, ऑथर्स हैं, एक्सपीरियंस टीचर्स हैं, कोई लीनियंट है, कोई स्ट्रिक्ट है, जैसा आपको अच्छा लगता है वैसे कीजिए। और हाँ, अब प्राइस हाइक होने वाला है, जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। अभी तो आपको 10% ऑफ मिल ही रहा है, एवी लाइव कोड यूज कीजिए, 10% ऑफ लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। So that is what we have as the price hike. ध्यान रखिएगा, जल्दी से प्राइस हाइक होने वाला है। और नाउ कैसे करना है आपको, Unacademy लर्निंग ऐप को ज्वाइन कीजिए, इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आप जाएंगे इसके पास NEET यूजी पर, फिर आप जाइए प्लस पर, प्लस पे जाने के बाद आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे and use the code AV live and join. ठीक है, अभी इनिशियली देखो एक बात ध्यान रखना, लोग सोच रहे हैं छह महीने का कोर्स ले लेते हैं 2021 में छह महीने, छह महीने नहीं है 2021 में, सात महीने हैं। और देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि एक महीना पेपर डिले हो जाए, पॉसिबिलिटी है क्योंकि अभी सेशन शुरू ही नहीं हुआ है। तो पॉसिबिलिटी ये है कि एक महीना अगर डिले हो जाता है तो डिले होने के बाद तो आपके पास तो आठ महीने हो जाएंगे, तो फिर बाकी के लास्ट के दो महीने क्या करोगे? अभी for the time being 12 month का सेशन ले लीजिए जितने भी 2021 वाले, अगर 2022 वाले इस डांट को देख रहे हैं कि अगली बार हमें भी पड़ेगी, तो भैया उनके लिए 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन है, टेक इट। ठीक है, एवी लाइव कोड यूज कर लीजिए, 10% डिस्काउंट, और जल्द से जल्द ले लीजिएगा, बाद का इंतजार मत कीजिएगा, पता चलेगा कि बाद के चक्कर में आपको और भी ज्यादा पैसे देने पड़ गए क्योंकि प्राइस राइज हो रहा है। So go with the code AVLive, get the 10% discount. And there we have iconic subscription. 24 months वालों के लिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है। अगर आप 1 ईयर का सेशन लेते हैं तो उसके लिए 1 मंथ, 12 मंथ वालों के लिए भी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है। बेस्ट इस समय 2022 वालों के लिए iconic subscription is the best, क्योंकि आपको पूरी प्रॉपर गाइडेंस मिल जाएगी। और मुझे पता है इलेवंथ क्लास के स्टूडेंट बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो अभी उनके लिए डांट बाद में देंगे, 2022 वालों के लिए डांट अगले सेशन में आएगी, फिलहाल 2021 वालों के लिए। तो 2022 वाले अगर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन यूज कर लेते हैं तो शायद उनको इस डांट की जरूरत ना पड़े। ठीक है, तो गो विद आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, जिसमें आपको मेंटर्स मिल जाएंगे जो आपको गाइड कर पाएंगे प्रॉपरली। ठीक है, कोड आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, NEET, JEE, 9, 10th, 11, 12, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स है उसमें आप यूज कीजिए कोड। और याद रखिएगा NEET को, इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ये डांट अपने सारे के सारे फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा, ले बेटा डांट भी खाओ, लोगों का अच्छा लगता है। मुझे पिछली डांट को बहुत लोगों ने शेयर किया कि हमें डांट पड़ी है तो तुम भी डांट खाओ। एनीवे, बाकी जो सेशंस होते हैं उनके पीडीएफ नोट्स भी डाउनलोड हो जाते हैं, मैंने आपको बताया था live daily dot M E slash NEET पर आपको सारे के सारे पीडीएफ नोट्स भी मिल जाते हैं। ओके, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा एंड यूज कीजिए कोड एवी लाइव। ठीक है, एवी लाइव कोड यूज कीजिए, 10% डिस्काउंट लीजिए, जुड़ी जाइए हमारे साथ आइकॉनिक के साथ और प्लस के साथ। ठीक है, यूट्यूब तो चल ही रहा है। ठीक है, ओके बाय बाय। याद रहेगी ना डांट, ध्यान रखना बहुत बढ़िया तरीके से। You have to succeed, no ifs no buts. Take care, bye.